जय गुरुदेव। आज दिनांक 6 अक्टूबर 2022 है। महर्षि वेद विज्ञान विश्वविद्यापीठ ज्योतिष विभाग द्वारा दैनिक वैदिक पंचांग प्रस्तुत करते हैं। महर्षि ज्ञान योगी संवत्सर 105 चल रहा है। विक्रम संवत्सर दो है। उसी के अंतर्गत दक्षिण अयन, शरद ऋतु, आश्विन मास, शुक्ल पक्ष, एकादशी तिथि, दिन गुरुवार, धनिष्ठा नक्षत्र, धृति योग, विष्टिकरण। सूर्योदय छः बजकर नौ मिनट पर होगा। सूर्यास्त पाँच बजकर इक्यावन मिनट पर होगा। राहु काल का जो समय है एक बजकर तीस मिनट से प्रारंभ होगा और दिन करके तीन बजे तक राहु काल रहेगा। विशेष में पापांकुशा एकादशी व्रत है सबका है और इसी दिन से पंचंग भी प्रारंभ हो जाएंगे, जो कि जो जो कार्य पंचक में निषेध किए गए हैं उस दिन नहीं करना चाहिए। द्वादश राशियों का फल। मेष राशि में जो है बृहस्पति चल रहे हैं और गोचर से मंगल द्वितीय में है। मेष राशि वाले जातक अपने स्वास्थ्य को लेकर के चिंतित रहेंगे। कार्य में अधिक परिश्रम के साथ लाभ होगा और उसमें संदेह बना रहेगा, लेकिन आर्थिक दृष्टि से एकादश का चंद्रमा धन लाभ अवश्य कराएगा। वृष राशि, वृष राशि में गोचर में मंगल चल रहे हैं। वृष राशि का स्वामी शुक्र अपने से पंचम में है और गोचर में शुक्र की अनुकूल स्थिति नहीं, लेकिन चंद्रमा दशम भाव में कार्य क्षेत्र में बहुत मेहनत के साथ परिश्रम करना के साथ लाभ होगा और क्रोध की अधिकता रहेगी, इसलिए अपने संयम बरतें और अपने कार्य में लगातार रहें। आपको व्यापार और कार्य क्षेत्र में भी सम्मान और लाभ की प्राप्ति होगी। मिथुन राशि, मिथुन राशि के गोचर में बुध भी अच्छा चल रहा है, चंद्रमा भी अच्छा है। आप जो भी कार्य करेंगे उसमें सफलता मिलेगी। अपने समाज में, परिवार में, मित्रों के साथ में आपका सम्मान की वृद्धि होगी। कुछ आय के क्षेत्रों में रुके हुए धन की प्राप्ति होगी, लेकिन इस समय भौतिक सुख सुविधा के क्षेत्र में धन का व्यय भी होगा। कर्क राशि।
कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा अब अष्टम में स्वास्थ्य को दे लेकर के चिंताएं अवश्य रहेंगी। अपने खान पान दैनिक दिनचर्या पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। शरीर में आलस होगा, ज्वाइंट से संबंधित पीड़ाएं परेशानी भी होंगी, लेकिन ध्यान साधना के लिए समय अनुकूल है। सिंह राशि, सिंह राशि से सूर्य की जो स्थिति है द्वितीय में है। परिवार मित्र बंधुओं का सहयोग मिलेगा, आत्मबल बढ़ेगा, सम्मान बना रहेगा, जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा, मन में प्रफुल्लता रहेगी और उद्योग व्यापार से लाभ भी अच्छा रहेगा। kannya राशि, kannya राशि इस समय व्यापार के क्षेत्र को लेकर के आपको संदेह अवश्य रहेगा, लेकिन उसमें सफलता मिलेगी। यदि आप नौकरी कर रहे हैं तो अपने मित्र बंधुओं से व्यवहार उत्तम रखें, किसी से वैचारिक मतभेद आदि की संभावनाएं होंगी। जो आपके नज़दीकी हैं, परिवार में भी कुछ तनाव की संभावनाएं हैं, लेकिन आपके साहस पराक्रम धैर्य की वृद्धि रहेगी। कोर्ट कचहरी के मामले में सफलता मिलेगी। तुला राशि वाले जातकों इस समय गोचर में केतु चल रहे हैं। इस समय तुला राशि वाले जातक मानसिक तनाव से ग्रस्त रहेंगे। आपको भूमि भवन से संबंधित लेन देन में सावधानी रखने की आवश्यकता है। जीवन साथी के साथ विरोध रहेगा और तुला राशि वाले जातक देवी आराधना करें, निश्चित रूप से आपकी जो परेशानी उसमें कमी आएंगी। brischik राशि, brischik राशि वाले जातकों के लिए दिन मिला जुला रहेगा, जहां कुछ चीज़ों में आपको आत्मबल, साहस, पराक्रम की वृद्धि होगी, वहीं पर क्रोध की अधिकता भी आपके अंदर आएगी और उसी के कारण अपने नज़दीकी लोगों से आपकी दूरियां रह सकती हैं। dhonu राशि, dhonu राशि वाले जातकों के लिए दिन अच्छा रहेगा, स्वास्थ्य उत्तम होगा, परिवार मित्र बंधुओं का सहयोग प्राप्त होगा। जो कार्य कर रहे हैं आप उसको मन लगा करके करें, निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। makar राशि से गोचर में शनि अनुकूल है, स्वास्थ्य उत्तम होगा, परिवार मित्रों जनों का सहयोग होगा, विरोधियों पर विजय मिलेगी, कार्य क्षेत्र में उन्नति होगी। kumbh राशि, kumbh राशि का स्वामी शनि अपने से द्वादश भाव में है, लेकिन चंद्रमा की अनुकूल स्थिति के कारण kumbh राशि वाले जातकों के लिए भी दिन अच्छा रहने वाला है। पारिवारिक सहयोग की दृष्टि से आर्थिक लाभ, कार्य क्षेत्र के विकास के लिए समय अनुकूल है। इस समय आप जो है शनि मंत्र का जाप करें, आपके लिए उत्तम रहेगा। meen राशि।
meen राशि वाले जातकों के लिए भी आज का दिन उत्तम है। आर्थिक अवश्य कुछ व्यय अधिक होगा, जिसके कारण चिंता अवश्य रहेगी। अपने अत्यधिक व्यय पर आप प्रतिबंध लगाएं, अत्यधिक व्यय से बचने का प्रयास करें। बाकी आपका दिन मंगलमय रहेगा। जय गुरुदेव।